नमस्कार, मैं हूं ब्रिजेश और आप देख रहे हैं ABV ENTERTAINMENT. दोस्तों, भारतीय हिंदी सिनेमा के पहले सुपरस्टार और बॉक्स ऑफिस पर सबसे सफल एक्टर राजेश खन्ना के हम सभी मुरीद हैं। 1960 और 1970 के दशक में उनकी तूती बोलती थी। उनकी फिल्में रिलीज होती थी तो मानो जैसा कोई उत्सव हो रहा हो। काका की एक झलक देखने के लिए फैंस विदेशों से भारत आते थे। लड़कियां उनकी कार की धूल को मांग में सिंदूर की तरह लगाती थी। लेकिन ये बात भी जग जाहिर है कि 70 के दशक में ही angry young man Amitabh Bachchan के उदय ने जहां Bollywood को एक नया सुपरस्टार दिया, वहीं राजेश खन्ना का करियर भी अब ढलान पे जाने लगा था। राजेश खन्ना इससे बेहद दुखी भी रहते थे। उनकी फिल्में फ्लॉप होने लगी, लेकिन उन्होंने अपना स्टाइल बदलने से इनकार कर दिया था। यह भी जग जाहिर रहा कि वह अमिताभ बच्चन से हमेशा तलखी रखते थे। इतना ही नहीं, वह पीठ पीछे अमिताभ बच्चन की बेइज्जती भी किया करते थे। तब जया बच्चन ने गुस्से में भविष्यवाणी की थी कि एक दिन ऐसा आएगा जब वह कुछ भी नहीं रहेंगे। अमिताभ बच्चन और राजेश खन्ना के राइवलरी के किस्से तो बहुत हैं। यह भी दिलचस्प है कि इसके बावजूद भी उन्होंने साथ में दो फिल्में आनंद और नमक हराम की और दोनों ही फिल्में ब्लॉकबस्टर रही। एक पुराने इंटरव्यू में दिवंगत फिल्म पत्रकार अली पीटर जॉन ने राजेश खन्ना के साथ अपनी कई मुलाकात और उनके पतन की बात की है। उन्होंने रेडिफ को बताया कि डिम्पल कपाड़िया से शादी के बाद उनका करियर अब ढलान पर जाने लगा था, लेकिन उन्होंने अपनी कीमत कम नहीं की और रवैया भी नहीं बदला। वह अमिताभ बच्चन से खास तौर पर सावधान रहते थे और जया भादुड़ी से भी उनकी बुराइयां करते थे उस समय जब वो अमिताभ बच्चन को डेट कर रही थी। जॉन पीटर बताते हैं कि राजेश खन्ना अपने राइवल अमिताभ बच्चन से बहुत इनसिक्योर भी हो गए थे, इतने ज़्यादा कि वह कई बार अपने बंगले की छत पर चढ़कर फूट फूट कर रोया करते थे। वह जया बच्चन को भी रोकते थे कि वह अमिताभ बच्चन से नज़दीकियां न बढ़ाएं। उन्होंने एक बार जया से कहा, तुम इस आदमी के साथ क्यों घूम रही हो, तुम्हारा कुछ नहीं होगा। हालांकि इन सब के बाद भी फिल्म बावर्ची में दोनों ने साथ में काम किया। ऋषिकेश मुखर्जी इस फिल्म में राजेश खन्ना को लीड रोल दिए थे और उनके अपोजिट जया भादुड़ी थी। अमिताभ बच्चन फिल्म में नैरेटर बने थे। पीटर बताते हैं कि बावर्ची के सेट पर राजेश खन्ना खास पर जया से मिलने जाते थे और अमिताभ बच्चन का अपमान करते थे। जब वहां पर अमिताभ आते थे तो राजेश खन्ना जानबूझकर उन्हें इग्नोर करते थे। पीटर जॉन ने कहा कि उन्होंने यह सब अपनी आंखों से देखा है। जॉन पीटर बताते हैं कि जया बच्चन ने एक दिन अमिताभ बच्चन को समझाया कि वह राजेश खन्ना के इस रवैये पर ध्यान न दें। उन्होंने कहा, एक दिन देखना ये कहाँ होगा और तुम कहाँ होगे। एक दिन वह कुछ नहीं होगा, खत्म हो जाएगा। लेकिन अफसोस कि राजेश खन्ना के तेवर नहीं बदले। यहाँ तक कि जीवन के अंतिम दौर में जब उनका स्टारडम खत्म हो चुका था, तब उन्हें रियलिटी शो बिग बॉस का ऑफर मिला था। हर एपिसोड के लिए 3.5 करोड़ रुपए उनको दिए जा रहे थे, लेकिन उन्होंने यह कहकर इसे ठुकरा दिया कि राजेश खन्ना ऐसा शो टीवी पर कभी नहीं करेंगे। हालांकि बाद में उनका मन जरूर बदला, लेकिन तब तक चैनल ने अमिताभ बच्चन को होस्ट के तौर पर कास्ट कर लिया था। ये था पुराने दौर के अमिताभ बच्चन और राजेश खन्ना के बीच राइवलरी के किस्से। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं।
ऐसे ही दिलचस्प किस्सों के लिए देखते रहिए ABV ENTERTAINMENT. तब तक के लिए नमस्कार।